Hello guys, welcome to Vidya Laxmi coaching. Guys, मैं आप लोगों के लिए आज class eight अध्याय एक जो कि civics संविधान लेकर आई है। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि संविधान किसे कहते हैं। और आज आप लोगों को बेसिक क्वेश्चन बताने वाले हैं, यानी शॉर्ट क्वेश्चन। और परीक्षा की दृष्टि से शॉर्ट क्वेश्चन ही सबसे महत्वपूर्ण होते हैं और शॉर्ट क्वेश्चन ही आते हैं, जो कि आप लोगों को चार गो करके ऑप्शन दिए हुए रहेंगे और आप लोग को एक गो आंसर सेलेक्ट करना है। ओके, आप लोग को एक क्वेश्चन में चार ऑप्शन दिए रहेंगे और आप लोग को एक गो सेलेक्ट करना है, सही सेलेक्ट करना है। ओके, तो बेसिक क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। तो पहले हम लोग जान लेते हैं कि संविधान किसे कहते हैं। तो देखिए, संविधान कानूनों का एक समूह होता है जिसके अनुसार किसी देश की सरकार चलाई जाती है। ओके, उसे संविधान कहा जाता है। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चन किस प्रकार के है। ओके, देखिए chapter-1 है संविधान है। देखिए एक नंबर क्वेश्चन दे रखे हैं कि संविधान के निर्माण में कितना समय लगा था। तो संविधान के निर्माण में दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन का समय लगा था। फिर नंबर टू क्वेश्चन है कि भारत में शिक्षा का अधिकार कानून कब से लागू हो गया? तो एक अप्रैल 2010 को। क्वेश्चन नंबर थ्री है कि स्वतंत्र भारत का संविधान कब लागू हुआ? तो छब्बीस जनवरी 1950 ईस्वी को। क्वेश्चन नंबर फोर है कि संविधान द्वारा कितने मौलिक कर्तव्य प्रदत्त है? तो ग्यारह मौलिक कर्तव्य है और मौलिक अधिकार छः है, हम लोग नेक्स्ट में पढ़ेंगे अभी। फिर सिक्स नंबर है कि विश्व का सबसे बड़ा एवं लिखित संविधान किस देश का है? तो भारत का ही है सबसे बड़ा लिखित संविधान। सेवन नंबर क्वेश्चन है कि शिक्षा अधिकार अधिनियम में अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा बच्चों को दिया जाना है, इसकी अधिकतम उम्र सीमा कितनी होनी चाहिए? तो इसकी अधिकतम उम्र सीमा छः से चौदह वर्ष तक होना चाहिए, यानी चौदह वर्ष तक class eight तक शिक्षा आपको पूरा कर लेना है। ओके, चलिए फिर एट नंबर क्वेश्चन है कि संपत्ति की अधिकार को मौलिक अधिकारों की श्रेणी से कब हटाया दिया गया है? तो ये 1978 को, यानी चौवालीस बे संशोधन में हटा दिया गया है। ओके, फिर नाइन नंबर क्वेश्चन है कि राष्ट्रध्वज एवं राष्ट्रगान का आदर करना क्या कहलाता है? तो मौलिक कर्तव्य कहलाता है। क्वेश्चन नंबर टेन, भारतीय संविधान में नागरिकों को दिए गए अधिकारी अधिकारों को क्या कहते हैं? तो मौलिक अधिकार कहलाते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि मानवाधिकार या मानव अधिकार दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो दस दिसंबर को मनाया जाता है। बारह नंबर क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन कब किया गया? तो ये नाइनटीन नाइन्टी थ्री को, यानी उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी को किया गया।
थर्टीन नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो doctor B R B R Ambedkar यानी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। ओके, चलिए फिर चौदह नंबर क्वेश्चन है कि किस समिति की रिपोर्ट के आधार पर संशोधन ये संविधान में मूल कर्तव्य शामिल किए गए हैं? तो स्वर्ण सिंह समिति। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय मंत्री परिषद के अध्यक्ष को क्या कहलाते हैं? तो मंत्री परिषद के अध्यक्ष को प्रधानमंत्री कहलाते हैं। फिर सोलह नंबर क्वेश्चन है कि शिक्षा किस सूची का विषय? तो शिक्षा एक समवर्ती सूची का विषय है। ओके, फिर सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय महत्व के विषय को क्या कहते हैं? तो राष्ट्रीय महत्व के विषय को संसूची कहते हैं। फिर आठ नंबर क्वेश्चन है कि जब देश में एक से अधिक स्तर की सरकारें कार्य करती है तो क्या कहलाती है? तो संवाद कहलाती है। देखिए सरकार तीन होते हैं, केंद्र सरकार, राज्य सरकार और स्थानीय सरकार। ओके, चलिए फिर उन्नीस नंबर क्वेश्चन है कि राज्यों से संबंधित विषयों को क्या कहा जाता है? तो राज्य से राज्य राज्य सूची कहा जाता है। ओके, फिर बीस नंबर क्वेश्चन है कि अतिरिक्त विषयों से संबंधित सूची को क्या कहलाते हैं? तो अतिरिक्त विषय से संबंधित सूची को समवर्ती सूची कहलाते हैं। फिर ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है कि हमारे संविधान की मुख्य विशेषताएं क्या है? तो हमारे संविधान की मुख्य विशेषताएं समाजवाद है, पंथ निरपेक्ष है, लोकतंत्रात्मक है और गणराज्य है। ओके, फिर ट्वेंटी टू नंबर है कि केंद्र स्तर पर कार्यपालिका का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? तो यह राष्ट्रपति होता है। ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है कि केंद्र स्तर पर कार्यपालिका का वास्तविक शक्ति किसके हाथ में होती है? तो यह मंत्रिपरिषद के हाथ में होती है। ट्वेंटी फोर नंबर है कि मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष प्रधानमंत्री ही होता है। ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन है कि मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो लोकसभा के प्रति। ट्वेंटी सिक्स नंबर है कि लोकसभा में बहुमत प्राप्त दल का नेता कौन होता है? तो प्रधानमंत्री होता है। ओके, तो जिसमें से सबसे अधिक वोट मिलते हैं, बहुमत मिलते हैं, वही प्रधानमंत्री बनते हैं। फिर ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन है कि उच्चतम और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति करता है। ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन है कि उच्चतम या उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को कैसे हटाया जा सकता है? तो महाभियोग द्वारा हटाया जा सकता है। फिर ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि संविधान की अंतरात्मा किसे कहा जाता है? तो संविधान की अंतरात्मा मौलिक अधिकार को कहा जाता है।
थर्टी नंबर क्वेश्चन है कि संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकारों का वर्णन है? तो मौलिक अधिकार तीन में वर्णन है। ओके, फिर thirty one thirty one number question है कि मौलिक अधिकारों का वर्णन किस अनुच्छेद में किया जाता है? तो मौलिक अधिकारों का वर्णन बारह से तीस वह बत्तीस से पैंतीस अनुच्छेद में किया जाता है। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है कि संविधान निर्माण व लागू होने के समय मौलिक अधिकारों की संख्या कितनी थी? तो उसमें से सात थे। तो सात में से एक को हटा दिया गया है, कौन वाला हटा दिया गया है? संपत्ति का अधिकार को हटा दिया गया। फिर थर्टी थ्री में है कि वर्तमान में संविधान में कुल कितने मौलिक अधिकार है? तो छः अधिकार है। ओके, थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है कि किस संविधान संशोधन द्वारा संपत्ति का अधिकार को मौलिक अधिकारों की श्रेणी से हटाया गया है? तो फोर्टी फोर यानी चौवालीसवीं में हटा दिया गया है। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, मौलिक अधिकारों का हनन होने पर इसकी रक्षा के लिए कहाँ जा सकते हैं? तो सर्वोच्च न्यायालय में जा सकते हैं। फिर थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को खतरनाक तथा मजदूरी के कार्य में नहीं लगाया जा सकता है, क्योंकि यह कानूनन अपराध है। माने चौदह से कम वर्ष के बच्चे को कोई फैक्ट्री में या घरेलू काम में मजदूरी में नहीं लगाया जा सकता है। Okay, thirty seven number question है कि अभिव्यक्ति की आज़ादी किस प्रकार का मौलिक अधिकार है? तो स्वतंत्रता का अधिकार है, यानी हम लोग अपने देश के अंदर कहीं भी जा सकते हैं, कहीं भी पढ़ाई कर सकते हैं। Okay, thirty eight number question है कि धर्म, जाति, लिंग आदि के आधार पर भेदभाव नहीं किया जा सकता, तो यह किस अधिकार है? तो समानता का अधिकार है। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि प्रत्येक व्यक्ति को अपनी इच्छा के अनुसार किसी भी धर्म का उपासना उपासना पद्धति अपनाने और उसका प्रचार प्रसार करने का अधिकार है। तो यह कौन सा अधिकार है? यह धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है। फिर फोर्टी नंबर क्वेश्चन है कि बयालीस बार संविधान संशोधन कब हुआ? तो नाइनटीन सेवेंटी सिक्स यानी उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी को हुए। फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन है कि शिक्षा का अधिकार विधेयक की मंजूरी कब प्रदान की गई? तो चार अगस्त दो हज़ार नौ को मंजूरी प्रदान की गई और 2010 को लागू हो गया। ओके, फिर बयालीस नंबर क्वेश्चन है कि संविधान में मौलिक कर्तव्य का उल्लेख कहाँ है? तो यह भाग चार का क में है। ओके, फिर तैतालीस नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत के शासन की सर्वोच्च स्तर निहित है, तो ये जनता के पास ही है।
44 नंबर क्वेश्चन है कि किसी व्यक्ति को उसके जन्म के मिलने वाले अधिकार को क्या कहलाते? तो मानवाधिकार या मानव अधिकार। ओके, 45 नंबर क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन कब किया गया? तो 1993 ईस्वी को, यानी उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी को किया गया। 44 नंबर क्वेश्चन है कि भारत सरकार द्वारा मानवाधिकार के संरक्षण के लिए किसका गठन किया गया? तो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग। 47 नंबर क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो सर्वोच्च न्यायालय के, सर्वोच्च न्यायालय के रिटायर्ड न्यायाधीश होते हैं, यानी जो रिटायरमेंट हो जाते हैं वही होते हैं राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष। फिर 48 नंबर क्वेश्चन है कि मानवाधिकारों का उल्लंघन को रोकने के लिए राज्य में कौन सा संगठन है? तो राज्य मानवाधिकार आयोग का एक संगठन बनाया गया है। 49 नंबर क्वेश्चन है कि संविधान सभा का अध्यक्ष कौन है? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे और अभी भी है। ओके, 50 नंबर क्वेश्चन है कि संविधान सभा का गठन कब हुआ? तो दिसंबर 1946 को हुई थी। 51 नंबर क्वेश्चन है कि संविधान सभा का जनक किन्हें कहा जाता है? तो बी आर अंबेडकर को, यानी बाबा साहेब अंबेडकर को। ओके, अब थोड़ा लॉन्ग क्वेश्चन आते हैं। देखिए 52 नंबर क्वेश्चन है कि संविधान क्या है? तो संविधान कानूनों का एक समूह होता है जिसके अनुसार किसी देश की सरकार चलाई जाती है, उसी को संविधान कहा जाता है। ओके, पहले तो आप लोग फर्स्ट में बता चुके हैं। 53 नंबर क्वेश्चन है कि संविधान के अनुसार राज्य के कितने अंग होते हैं? तो संविधान के अनुसार राज्य के 3 अंग होते हैं, विधायिका, कार्यपालिका एवं न्यायपालिका। 54 नंबर क्वेश्चन है कि राज्य व्यवस्था का क्या आशय है? तो राज्य व्यवस्था ऐसे समाज से है जिसकी राजनीतिक संरचना व्यवस्थित है। भारत एक लोकतांत्रिक लोकतांत्रिक राज्य व्यवस्था है। ओके, 56 नंबर क्वेश्चन है कि संवाद का क्या मतलब है या संवाद का क्या अर्थ है? तो संवाद का मतलब है देश में एक से ज़्यादा स्तर की सरकारें होना ना। हमारे देश में 3 प्रकार की सरकारें होती हैं। फिर 56 नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के मुख्य मूल्य कौन कौन से? देखिए भारतीय संविधान के मुख्य मूल्य लोकतंत्र है, न्याय है, स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व, धर्मनिरपेक्षता एवं समाजवाद। ओके, 57 नंबर क्वेश्चन है कि मौलिक अधिकारों से आप क्या समझते हैं? तो भारतीय संविधान में नागरिकों को दिए गए सभी बुनियादी अधिकारों को ही मौलिक अधिकार कहा जाता है। 56 नंबर, 58 नंबर क्वेश्चन है कि शोषण क्या है?
फिर बोला शोषण के विरुद्ध अधिकार के दो प्रावधान बताइए। आपको अधिकार भी दो तो बताया गया है। तो किसी व्यक्ति की मेहनत एवं स्थिति को गलत लाभ उठाना और उसके परिश्रम का उचित मजदूरी न देना या मौलिक अधिकारों का हनन ही शोषण है। ओके, तो शोषण के विरुद्ध दो अधिकार। फर्स्ट नंबर है शोषण के अंतर्गत व्यक्तियों को खरीदने और बेचने पर रोक से ही। टू नंबर है चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों से मजदूरी नहीं करवाई जा सकती है। फिफ्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है कि भारत के संविधान में नागरिकों को दिए गए मौलिक अधिकारों कौन कौन से हैं? तो देखिए मौलिक अधिकार छः तो है। तो फर्स्ट में है समता का अधिकार, सेकंड स्वतंत्रता का अधिकार, थर्ड शोषण के विरुद्ध अधिकार, फोर धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, फाइव शिक्षा और संस्कृति का अधिकार, लास्ट सिक्स संवैधानिक उपचार का अधिकार। अब है मौलिक कर्तव्य, और यही है लास्ट क्वेश्चन। मौलिक कर्तव्य क्या है? तो प्रत्येक नागरिक की राष्ट्र या नैतिकता के प्रति कुछ मूलभूत कर्तव्य होते हैं जिन्हें मौलिक कर्तव्य कहा जाता है। ओके, तो यही है आप लोग का बेसिक क्वेश्चन, और बेसिक क्वेश्चन ही परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण होते हैं। तो ये, ये आप लोग के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ओके, और इसके बाद आप लोग को क्वेश्चन आंसर बताएंगे यानी संविधान चैप्टर का। तो आज यहीं पर समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय।